सफेद गमचा पहने खड़ा ये मजदूर जो चन्द रुपयों के लिए भीशन गर्मी में पसीना बहाता था लेकिन चन्द रुपयों के लिए मजदूरी करने वाले सुनिल कुमार को ये भी नहीं पता था कि एक दिन वो लखवती हो जाएगा दरसल हीरा नगर पन्ना में खुदाई के दौरान सुनिल को हीरा मल गया जिसकी कीमत करीब 30 लाग से ज्यादा बताई जा रही है पन्ना के रतनगरभा धरती कब किसे रंक से राजा बना दे कोई ठीकाना नहीं है ऐसा ही मामला पन्ना जिले से सामने आया है जोहां एक मजदूर सुनिल कुमार ने अप्रेल माहा में हीरा कारेले से दस बाई दस का हीरा खादान खोदने के लिए पट्टा लिया था जहां उसे खुदाई के दौरान उज्वल किसम का हीरा प्राप्त हुआ जिसे पन्ना के हीरा कारेले में जमा करा दिया है हमने आज से करें 20 दिन पहले से खादान लगाए यह सोच के लगाए हम लोग की आर्थिक इस्तिती बहुत कमजूर है तो बाल बच्चों के पढ़ाई लिखाई नहीं करवा पाते ठीक से तो सोचे कि भगवान की गरपास हीरा खादा नहीं लगाए जाए भगवान कुछ साथ दे जुगल की सुर्जी साथ दे तो हम 20 दिन काम करने के दौरान हमें एक हीरा मिला है च्छे के रिट उन्तिस सेंट है अब क्या करेंगे हीरा मिला है बच्चों की भविश्ची देखेंगे कुछ का कुछ धंदा पानी करेंगे कई यहगा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है बहुतो पार्च्ने लोग पार्च्ने हो से लोग ने लोग का मिलके लगाते ही देखेंगे नहीं मजदुर नहीं हम खुद इस लोग करते भी पर शुनील कुमार कुलू से प्राप्त हुआ है शुनील कुमार कुलू है यह निवासी जरुगवपुर के हैं जिसका वज़ेश करट उनके सेंठ है यह जुवल किसम का ही रहा है और यह बहुत ही अच्छा ही रहा है निलाम में रखने हैं बिल्कुल यह अगरी निलामी में रखा जाएगा इससे बिक्रे किया जाएगा अब ज्यारी हुआ इसने पट्टा इस्टा इसु करवाया हुआ था जिसको आज ही रप्राफ्त गुआ है इसको जो जिन 6-29 सेंट है यह जो जुवल किसम का ही रहा है अच्छा सुनेल ने उस हीरे को हीरा कारेले में जमा करा दिया है जहां पर 12 प्रतिशत रॉयल्टी काटकर सेश हीरे की राशी मज़़ूर को वापस कर दी जाएगी बिरो रिपोर्ट पंजाब के स्टी टीवी एंड हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद